अस्सलाम वालेकुम गाइस, मैं हूं सबा मुक़द्दस अपने नेक्स्ट vlog के साथ। और आज का जो vlog है वो आप लोगों की बहुत ज़्यादा मुझे रिक्वेस्ट आ रही थी कि आप ही अपने कपड़ों की भी आप जो है हमें व्लॉगिंग दिखाएं कि आप अपने कपड़े किस तरह से ख़रीदती हैं, किस तरह से प्रिपेयर करती हैं। तो मुझे ये कमेंट्स मिल रहे थे, तो मैंने सोचा कि अपने कपड़ों की, अभी तो वैसे मैंने जो कपड़े बाय किए थे उनमें से कुछ कपड़े स्टिच होने वाले हैं, तो ये समझ लें कि ये पार्ट वन है कपड़ों का। मेरे जो कपड़े स्टिच हो चुके थे तो मैंने कहा मैं आप लोगों के साथ डिज़ाइनिंग जो है वो शेयर करती हूँ कि कुछ ख़वातीन हैं जिन्होंने कपड़े स्टिच करवाने हैं। मोस्टली ऐसा होता है कि मैरिड ख़वातीन जो हैं वो कपड़े स्टिच करवाती हैं। बारी बारी आपको सारे ड्रेसेस दिखाऊँगी, उन पर मैंने किस तरह से डिज़ाइनिंग करवाई और कहाँ कहाँ से बाय किया, वो सारी चीज़ें मैं आप लोगों को दिखाऊंगी। चलें आए, let's see. हाँ जी, ये आप लोगों को ये ड्रेस नज़र आ रहा होगा, ये ड्रेस है मेरी चॉइस का। मैं कोशिश करती हूँ कि जो डार्क कलर के कपड़े हैं वो भी पहनूँ, क्योंकि मेरे हस्बैंड को लाइट कलर के कपड़े बहुत ज़्यादा पसंद हैं। तो वो पहन पहन के जब मैं फेड अप हो जाती हूँ तो फिर मैं डार्क कलर का ड्रेस जो है वो कभी कभार जो है वो चूज़ करती हूँ। और इस ड्रेस के बारे में मैं आपको ये बताऊँ, ये लोकल ड्रेस है। ये जब मैंने पहना था मुझे बड़ा अच्छा लगा था। इसकी एक तो ये डिजिटल प्रिंट है, आप लोगों को नज़र आ रहा होगा, ये फ़्रॉक स्टाइल है और इसके साथ कैपरी है। तो अब मैं आपको साथ साथ इसकी डिज़ाइनिंग दिखाती जाती हूँ ताकि आप लोगों के लिए इजी हो अगर आप लोगों ने स्टिच करवाना है। अच्छा जी, सबसे पहले मैंने इंस्टाग्राम पे इसका देखा था डिज़ाइन, तो वो थोड़ी सी चौड़ी पट्टी थी और उसके ऊपर मोती नहीं थे लगे हुए, उसके ऊपर शायद बटन लगे हुए थे। तो मैंने अपनी टेलर को ये बताया कि आपने बैक टू फ्रंट जो है ये इसी तरह की पट्टी लगा के तो उसके ऊपर आप मोतियों का टच दे दीजिएगा, क्योंकि वो डिफ़िकल्ट था उसके लिए बाय करना, या मेरे लिए भी, क्योंकि ये मैंने टाइम बड़ी इमरजेंसी में ये ड्रेस सिलवाया, मैंने इस सेरेमनी पे जाना था तो उसने मुझे विद इन वन और टू डेज़ में मुझे प्रिपेयर करके दे दिया था। अच्छा, ये देखें, ये फ्रंट से बैक तक ये देखें इसकी जा रही है, ये देखें फ्रंट से बैक तक इसकी ये स्ट्रिप है दोनों साइडों पे, और ये देखें चुनट पड़े हुए हैं। ये आप इस इसकी शर्ट नहीं सलवा सकते, जब आपने ये ड्रेस बनवाना है, इस तरह की डिज़ाइनिंग करवानी है तो आप लोगों को वो फ़्रॉक ही बनवानी पड़ेगी, ठीक है। इसके अलावा ये देखें आजकल ट्रेंड आया हुआ है बहुत ज़्यादा कटां, पंजाबी में हम बोलते हैं कटां, कटाऊँ बोल रहे हैं। बने बनाए भी ये गले मिलते हैं, लेकिन मेरी जो टेलर हैं उसने खुद ही मेरे ख्याल में काट के ये किया है। और ये इसके जो कॉर्नर हैं कटाओं के, उसमें उसने हल्का हल्का टच जो है वो मोती का दे दिया। ये सारे, ये देखें, आप अपनी मर्ज़ी से कोई और भी मोती जो है वो आ, मतलब सेलेक्ट कर सकते हैं। ये उसने अपनी मर्ज़ी से किया है। और ये यहाँ पे जो पट्टी बननी थी या वो लगना था पट्टी बोलते हैं खैर उसको पंजाबी में। तो ये दो दो मोती का उसने टच जो है ना वो इसमें दे दिया। बैक इसकी जो है वो गोल गला है, पीछे से कटाऊ बने हुए हैं। ये भी बने बनाए आप लोगों को बाज़ार से मिल जाएंगे, चाहे तो आप लोग खुद बना लें। ये देखें, लेकिन मैंने उसको थोड़ा सा चेंज कहा था, उसको कहा था कि इसके जो कॉर्नर हैं उसमें ट्रायंगल छोटे छोटे बना के तो वो लगा देना, चूँकि उसके पास टाइम कम था तो यहाँ वो भूल गई है तो उसने नहीं लगाया। तो ये अभी मैं आप लोगों को पहन के दिखाऊंगी, पिक्चर में आप लोगों को नज़र आ रहा होगा। ये फ़्रॉक है और चुन्नट इसके यहाँ से लेके एंड तक आ रहे हैं, नीचे से फ़्रॉक का स्टाइल, ऊपर से फिटिंग है और नीचे जो है वो ये शॉर्ट फ़्रॉक है, उसने मेरा सी है। मैं भी आप लोगों को पहन के दिखाऊंगी। और ये देखें, ये कैपरी पजामा है और ये देखें इसके भी कटाव बने हुए हैं। ये इस तरह से मैंने इसको बोला था कि आप मेरे बाजुओं पे या गले पे भी इस तरह कॉर्नर पे ये ट्रायंगल बना दीजिएगा, लेकिन वो भूल गई, लेकिन शलवार में उसने टच दे दी है। और देखें कितना अच्छा लग रहा है। ये देखें, मैं अंदर से भी आप लोगों को खोल के दिखाती हूँ किस तरह से उसने स्टिच किया हुआ है। और ये कैपरी पे ही अच्छा लगेगा, अगर आप लोग शलवारों पे बनाओगे तो उस पर अच्छा नहीं लगेगा, ठीक है। और ये इसके साथ दुपट्टा है, दुपट्टा इसका बहुत प्यारा है। ये अभी अभी मैं पहन के ओढ़ के आप लोगों को दिखाऊंगी। तो ये बहुत अच्छा कलर आप लोग देख रहे हैं कितना प्यारा कलर है, ऑरेंज है, मैंगो कलर है, ग्रीन भी है, मल्टी कलर है। और बॉर्डर जो है उसका वो लाइट ग्रे है। आ, देखिएगा अभी मैं पहनूंगी तो आप लोगों को कैसा, फिर आप लोग मुझे फीडबैक ज़रूर दीजिएगा कि मुझे ये ड्रेस कैसा लग रहा है। अच्छा, ये मेरा दूसरा सूट है, ये आप लोगों को नज़र आ रहा होगा, अम्मियों वाला सूट है, लाइट कलर है। ये अम्मी ने ही मुझे ईद पे भेजा है और इसका बहुत लाइट कलर था। मैंने बाजी को बोला कि डिज़ाइनिंग इसकी ज़्यादा कर दीजिएगा, लेकिन उन्होंने अपनी मर्ज़ी से थोड़ी थोड़ी सी डिज़ाइनिंग इसकी अपनी मर्ज़ी से की है, इसमें मेरी मर्ज़ी शामिल नहीं थी। तो ये उन्होंने लेस लगा दी है, बेल बाजू बना दी हैं और मुझे बेल बाजू बहुत बुरे लगते हैं। <laughs> दोनों साइडों पे उन्होंने लेस लगा दी है। और ये देखें हल्के से वो जो कुमकुम या मोती लगा लें, ये उन्होंने हल्का सा स्टाइल दे दिया है। और ये इसका हांडी गला बना हुआ है, पंजाबी में हम इसको बोलते हैं हांडी गला। ये आप लोगों को खुला लग रहा होगा और वाकई मुझे खुला है। अभी मैंने इसकी फ़िटिंग करनी है, मैंने पहना था। और ये इसके चारों साइडों पे चाकों से लेके घेरे तक सारी लैस जो है वो चारों तरफ पे लगी हुई है। ये जब मैंने पहना था तो मुझे बहुत अच्छा लगा था। और ये देखें शलवार पे देखें, ये बाजी ने दो तीन प्लेट डाल के उसके ऊपर लैस का हल्का सा टच दे दिया है। ये कैपरी नहीं है पजामा, ये लूज़ है, शलवार टाइप कह रहे हैं उस तरह से ये पजामा है। और अगर आप लोगों ने अपने ड्रेस पे बनवाना है तो मोस्ट welcome, आप बना सकते हैं। और ये इसका दुपट्टा है, दुपट्टा बड़ा प्यारा है। ये गुल अहमद का सूट है, लेकिन पहना था मैंने तो सबने बहुत ज़्यादा अप्रिशिएट किया था कि बहुत अच्छा लगा सबा को, ठीक है। ये आप लोग कर सकते हैं अपनी मर्ज़ी से। अभी मैं आपको पहन के दिखाती हूँ।
अच्छा जी, ये मेरा थर्ड सूट है। ये जब मैंने लिया था तो मुझे इतना पसंद नहीं था क्योंकि मेरे हस्बैंड का ये फेवरेट है। ये ना समझिएगा कि हस्बैंड का फेवरेट है तो इस वजह से पसंद नहीं था, क्योंकि ये लाइट कलर था तो मैं चाह रही थी डार्क कलर लूँ। तो फिर मैंने सोचा कि इसके ऊपर कोई डिफरेंट सा स्टाइल बनवाती हूँ। तो ये देखें, ये आप लोगों को लॉकेट सा या बटन सा नज़र आ रहा होगा। ये हम लोगों ने बाज़ार से जाके मैंने और बाजी ने बाई किया। और ये इसका गला देखें किस तरह से बना हुआ है, बाजी ने थोड़ा सा वी शेप में गला कर दिया। और ये पेंट, ब्लॉक पेंट कह लें, इसके ऊपर हुआ है। ये वर्दा का ड्रेस है। और ये देखें, ये जो दुल्हनों के दुपट्टों को नहीं लगाए लगाया करते थे कुमकुम से, और उस तरह से ये बनी हुई हैं। तो ये दुपट्टों के लिए बेसिकली था। तो मैंने आइडिया चेंज करके तो बाजी को कहा कि आप मुझे साइडों पे कर दें। तो गोल्डन कलर चूँकि आप लोगों को नज़र आ रहा है, तो फिर मैंने गोल्डन में ही दोनों साइडों पे ये देखें, ये यहाँ से स्टार्ट बाजी ने किया था और यहाँ तक ये एंड हो रहा, ठीक है। ये मैंने यहाँ पे लगवाया था। बाजू इसके फिटिंग में है और क्वार्टर हैं इसके बाजू, ठीक है। और ये लैस देखें, ये मैंने साइडों पे लैस लगवा ली थी, चाकों पे, घेरे पे नहीं थी लगवा ली, मैंने कहा चाकों पे अच्छी लगेगी। ये देखें कितनी प्यारी लैस लग रही है। और ये सूट जब मैंने पहना था तो ऐसे लग रहा था हल्का सा, जिस तरह से थोड़ा फैंसी टाइप सूट नहीं होता उस तरह से, और सबको बड़ा पसंद आया था। और इसका ये जो दुपट्टा है, दुपट्टे के बारे में आप लोगों को बताऊं कि ये चार मोन का दुपट्टा है, मुझे भी अम्मी से ही पता चला था। तो दुपट्टे को ये जो कुमकुम है ये मैंने लगवाए हैं, ये लोग लगवाते हैं अपने बैक पे, गले के बैक साइड पे टसल जो हैं। तो मैंने बाजी को कहा कि आप मुझे चारों, क्योंकि दुपट्टा सादा था, हल्की हल्की एम्ब्रॉयडरी आप लोगों को नज़र आ रही होगी, तो मैंने ये लगवा लिया, तो ये बड़ा अच्छा लगा था। और इसका ट्राउज़र जो है वो कैपरी है, सिंपल है बिल्कुल, कोई डिज़ाइनिंग नहीं हुई। अभी मैं आपको पहन के दिखाऊंगी तो फिर आप लोग देखिएगा, आप लोगों को बहुत अच्छा लगेगा। और ये एक बचिया था, ये मैंने बाजी को कहा मेरे पीछे लगा दें ताकि लोगों को ये लगे कि मैंने लॉकेट सेट पहना हुआ है और ये पीछे इसका टसल लगा हुआ है। <laughs> मेरे इस तरह के आइडियाज़ होते हैं। चलें जी, अब मैं आपको पहन के दिखाती हूँ बारी बारी, ठीक है। हाँ जी गाइस, ये थी मेरी तीनों ड्रेसेस जिसमें मैंने आप लोगों को अपनी डिज़ाइनिंग दिखाई है। तो ये आप लोगों के लिए आइडियाज़ भी हैं, आप अपने अगर जिसके पास लाइट कलर है उसके ऊपर आप इस तरह की डिज़ाइनिंग कर सकते हैं, या जिनके पास मल्टी कलर है आप वो मल्टी कलर वाली डिज़ाइनिंग, ये आप पे है। लेकिन मेरा काम था आप लोगों को आइडियाज़ देना। तो अब मैं आप लोगों को पिक्चर्स में पहन के भी दिखा चुकी हूँ। आप लोगों ने मुझे फ़ीडबैक देनी है कि मुझे कौन सा ड्रेस ज़्यादा प्यारा लगा, कौन सा ड्रेस मुझे जो है वो ज़रा कम प्यारा लगा। ये सारी चीज़ें आप लोगों ने मुझे फ़ीडबैक में देनी है और बतानी है। नेक्स्ट वीडियो के लिए मुझे इजाज़त दें। बाय बाय, अल्लाह हाफिज़।